नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। साथियों, आज की इस वीडियो में यूपी police bharti परीक्षा 2023-24 में पूछे जाने वाले gk gs के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं। प्यारे साथियों, मैं आपको gk gs के वही प्रश्न करा रहा हूं जो पिछले विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आने वाले समय में ये सारे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो प्यारे साथियों, अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आए तो लाइक कर देना, ना पसंद आए तो डिसलाइक जरूर कर देना। दोनों में से एक को आपको ज़रूर चुनना है। तो ये अब आपके हाथ में है कि आप क्या चुनते हैं। तो प्यारे साथियों, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर लेना, जब तक आप प्रैक्टिस सेट नहीं लगाओगे तब तक आप उस एग्जाम में अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे। जितना अधिक प्रैक्टिस सेट होंगे उतने अधिक आपके नंबर भी होंगे। तो साथ में आप इस प्रैक्टिस सेट को अपने उस दोस्त तक जरूर पहुंचा देना जिसे आप अपने साथ खाकी वर्दी में देखना चाहते हो, क्योंकि जितना ज़्यादा आप वीडियो को शेयर करोगे तो दूसरे लोगों का ही भला होगा, क्योंकि ज्ञान शेयर करने से ही बढ़ता है। तो आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और आप पूरा प्रैक्टिस सेट करने के बाद ईमानदारी के साथ अपना स्कोर ज़रूर बताओ। चाहे आप 10 प्रश्न करो सही, लेकिन स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो, क्योंकि अगर आप स्कोर छिपा लेते हो तो ये आप अपनी तैयारी को छिपा रहे हो कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है। तो आशा करता हूँ आप से लोग इस प्रैक्टिस सेट को पूरा करेंगे और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर शेयर करेंगे। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं आज का अपना ये gk gs के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि भौतिकवादी दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? तो कौन थे? तो भौतिकवादी दर्शन के जो प्रवर्तक थे वो थे चार्वाक। कौन थे? चार्वाक ये थे। तो पहला का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो प्रश्न नंबर दो है आपके सामने कि ब्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो कौन सा था ब्यास नदी का प्राचीन नाम? तो बिपाशा। क्या है? बिपाशा, ये ब्यास नदी का प्राचीन नाम था। तो प्रश्न संख्या दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो प्रश्न नंबर तीन है आपके सामने कि श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? तो श्रीनगर की जो स्थापना की थी वो की थी अशोक ने। किसने? अशोक ने की थी। तो तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
प्रश्न संख्या चार है आपके सामने कि विक्रमादित्य के बाद गद्दी पर कौन बैठा था? तो कौन बैठा था? तो विक्रमादित्य के बाद गद्दी पर बैठा था कुमार गुप्त प्रथम। कौन? कुमार गुप्त प्रथम। तो चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या पाँच है आपके सामने कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा? तो ये कहा जाता है वुड डिस्पैच को। किसे? वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा। तो पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या छः है आपके सामने कि गदर पार्टी की स्थापना कब हुआ था? तो कब हुई थी गदर पार्टी की स्थापना? तो 1913 में। कब? 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। तो छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या सात है आपके सामने कि साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो कब की गई थी? तो साबरमती जो आश्रम है और इसकी स्थापना 1916 में हुई थी। कब हुई थी? 1916 में। तो सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है प्यारे साथियों आपके सामने की आठवां की गांधी जी ने साबरमती से डांडी की यात्रा कितने समर्थकों के साथ की थी? तो कितने समर्थकों के साथ की थी? तो गांधी जी ने साबरमती से डांडी की जो यात्रा है ये अठहत्तर, कितने? अठहत्तर समर्थकों के साथ की थी। तो आठ का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या नौ है आपके सामने कि सप्तवर्षीय युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? तो कब हुआ था? जो सप्तवर्षीय युद्ध है इसका प्रारंभ 1756 में हुआ था। कब हुआ था? 1756 में। तो नौ का right answer option number A हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस है आपके सामने कि सबसे अधिक लंबा दिन और रात किस ग्रह पर होता है? तो कौन से ग्रह पर होता है? तो सबसे अधिक लंबा दिन और रात ये शुक्र ग्रह पर। किस पर? शुक्र ग्रह पर होता है। तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न ग्यारह है आपके सामने कि कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? तो किसके समकालीन थे कृष्णदेव राय? तो ये बाबर के समकालीन थे। किसके? हाँ, बाबर के समकालीन थे। तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न बारह है आपके सामने कि पूरब की मोती किसे कहा जाता है? तो किसको कहते हैं हम पूरब की मोती? तो श्रीलंका। किसे? श्रीलंका को हम पूरब की मोती कहते हैं। तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने कि सुंडा गर्त किस महासागर में स्थित है? तो कौन से महासागर में है सुंडा गर्त? तो जो सुंडा गर्त है ये है हिंद महासागर में। किसमें है? हिंद महासागर में। तो तेरह का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या चौदह है आपके सामने कि रोजगार गारंटी योजना का प्रारंभ कब से किया गया? तो कब से प्रारंभ किया गया है रोजगार गारंटी योजना का? तो इसका प्रारंभ किया गया है दो फरवरी दो हज़ार छः। दो फरवरी दो हज़ार छः। चौदह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी हो जाएगा। प्रश्न पंद्रह है आपके सामने कि वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है वर्मी कल्चर, ये आपको बताना है। दो ऑप्शन आपके सामने ये हैं, दो ऑप्शन मैं अभी आपको और दिखा देता हूँ। बाकी के दो ऑप्शन ये रहे आपने सामने, तो बताइएगा वर्मी कल्चर। तो वर्मी कल्चर ये केचुआ पालन से है। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या सी। प्रश्न संख्या सोलह है आपके सामने कि पूर्ण रूप से देश का पहला भारतीय बैंक कौन था? तो कौन था? तो पूर्ण रूप से देश का पहला भारतीय बैंक ये था पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक। सोलह का right answer option number D. प्रश्न संख्या सत्रह है आपके सामने कि नटराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है नटराज मंदिर? तो जो नटराज मंदिर है ये स्थित है चेन्नई में। कहाँ पर है? चेन्नई में। सत्रह का right answer option number D हो जाएगा। प्रश्न अठारह है आपके सामने कि अमेरिका कब स्वतंत्र हुआ था? तो कब हुआ था? तो अमेरिका ये सत्रह सौ छिहत्तर में। कब? सत्रह सौ छिहत्तर में स्वतंत्र हुआ था। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न उन्नीस है आपके सामने कि एशिया में सर्वप्रथम औद्योगिक विकास किस देश में हुआ? तो कौन से देश में हुआ था सर्वप्रथम औद्योगिक विकास? तो ये हुआ था जापान में। कहाँ पर? जापान में। उन्नीस का right answer option number D हो जाएगा। प्रश्न बीस है आपके सामने कि डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार कौन हैं? तो कौन है डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार? तो दांते। कौन? दांते ये हैं डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी हो जाएगा। प्रश्न इक्कीस है आपके सामने कि ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो कब हुई थी? तो जो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना ग्यारह सौ अड़सठ में। कब? ग्यारह सौ अड़सठ में हुई थी। तो इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
प्रश्न संख्या 22 है आपके सामने कि पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो कौन थे? तो पाकिस्तान के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे वो थे लियाकत अली खान। कौन? लियाकत अली खान। तो प्रश्न संख्या 22 का right answer option number A हो जाएगा। प्रश्न 23 है आपके सामने कि जिंदा पीर के रूप में कौन विख्यात था? तो कौन था? तो जिंदा पीर के रूप में जो विख्यात था वो था औरंगजेब। कौन था? औरंगजेब। ये जिंदा पीर के रूप में विख्यात था। तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या 24 है आपके सामने कि यात्री कर किससे, यात्री कर किसने बंद करवाया था? तो किसने बंद करवाया था यात्री कर, ये आपको बताना है। तो अकबर ने। किसने? अकबर ने यात्री कर को बंद करवाया था। 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या 25 है आपके सामने कि लिंगायत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे? तो लिंगायत संप्रदाय के जो संस्थापक थे वो थे बासव। कौन थे? बासव थे। तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न छब्बीसवां प्रश्न है आपके सामने कि हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे? तो हिंदू महासभा के जो संस्थापक थे वो थे मदन मोहन मालवीय। कौन? मदन मोहन मालवीय। 26 का right answer option number D हो जाएगा। प्रश्न संख्या 27 है आपके सामने कि अमेरिका के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो कौन थे? तो अमेरिका के जो प्रथम उपराष्ट्रपति थे वो थे जॉन एडम्स। कौन? जॉन एडम्स। ये अमेरिका के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न 28 है आपके सामने कि विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो कौन थी? तो विश्व की जो प्रथम महिला राष्ट्रपति थी वो थी मारिया इसाबेला पेरोन। कौन? मारिया इसाबेला पेरोन थी। तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या सी। प्यारे साथियों, आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना और नहीं पसंद आ रहा है तो वो भी बता देना, तो उसके लिए भी मैं आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करूँगा, लेकिन आप सभी लोगों को अच्छा कंटेंट और प्रोवाइड कराऊँगा, बशर्ते आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताना। प्रश्न उनतीस है आपके सामने कि राष्ट्रीय झंडा अपनाने वाले प्रथम देश कौन है? तो कौन सा है? तो राष्ट्रीय झंडा अपनाने वाला जो प्रथम देश है वो है डेनमार्क। कौन है? डेनमार्क। तो उनतीस का right answer option number B हो जाएगा।
प्रश्न तीस है आपके सामने कि हरगोविंद खुराना को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? तो कब मिला था हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार, ये आपको बताना है। तो प्रश्न संख्या तीस का राइट आंसर तो उन्नीस सौ अड़सठ में। कब? उन्नीस सौ अड़सठ में हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार मिला था। तीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी। प्रश्न संख्या इकतीस है आपके सामने कि विश्व कप फुटबॉल जीतने वाला प्रथम देश कौन है? तो कौन सा देश है? तो विश्व कप फुटबॉल जीतने वाला जो प्रथम देश है वो है उरुग्वे। कौन सा है? उरुग्वे। तो इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न बत्तीस है आपके सामने कि सभी विश्व कप फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लेने वाला एकमात्र देश कौन है? तो कौन सा है? तो सभी विश्व कप फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लेने वाला एकमात्र देश है ब्राजील। कौन है? ब्राजील। बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी हो जाएगा। प्रश्न तैंतीस है आपके सामने कि दक्षिण का ब्रिटेन किसे कहा जाता है? तो कौन से देश को हम दक्षिण का ब्रिटेन कहते हैं? तो न्यूजीलैंड। किसे? न्यूजीलैंड को हम दक्षिण का ब्रिटेन कहते हैं। तो तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या ए। प्रश्न चौंतीस है आपके सामने कि डेथ वैली किस देश का सबसे सूखा प्रदेश है? तो कौन से देश का सबसे सूखा प्रदेश है ये डेथ वैली, ये आपको बताना है। तो ये है अमेरिका का। किसका है? अमेरिका का है। तो चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न पैंतीस है आपके सामने कि बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है बुल फाइटिंग, ये आपको बताना है। तो ये है स्पेन का। कहाँ का है? स्पेन का है। तो पैंतीस का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन संख्या सी। प्रश्न संख्या छत्तीस है आपके सामने कि शिक्षा को अनिवार्य बनाने वाला पहला देश कौन है? तो कौन सा है? तो शिक्षा को अनिवार्य बनाने वाला पहला देश वो देश है प्रसा। कौन है? प्रसा है। तो छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सैंतीस और लास्ट प्रश्न है प्यारे साथियों आज के इस प्रैक्टिस सेट का कि भारत में प्रथम नियमित जनगणना किसने करवाया? तो किसने करवाया था भारत में प्रथम और नियमित जनगणना? तो लॉर्ड रिपन। कौन? लॉर्ड रिपन ने करवाया था। तो सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या सी। तो प्यारे साथियों आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद नहीं आया हो तो डिसलाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आप लोग स्वतंत्र हो, आप लोग कुछ भी कर सकते हो। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो तथा नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।